वेल्लो एवरीवन वेल्कम बाक तो मैं यूटूब चैनल इन्वेस्टोलोजी डॉट कॉम वेर यू लर्न इन्वेस्टिंग इन डीटेल दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो हम आपके लिए लेकर आए है और एक इंपोर्टन एंड एक्साइटिंग वीडियो इस वीडियो म हमने आठ ऐसी कंपनियां लगाई है जिन हूने अनाउंस्मेंट कर दी है डिविडेंट्स की और एक ऐसी कंपनी लगाई है जिन हूने अनाउंस्मेंट कर दी है स्टॉक स्प्लिट की इन सभी डिविडेंट्स की और इस स्टॉक स्प्लिट की जो एक्सडेट नहने वाली है वो है 5th September 2024, 1 रुपई से लेकर 20 रुपीज तक का होने वाले है ये सारे डिविदेंट्स, तो आप इस वीडियो को अन तक जरूर देखें, क्योंकि ये आप के लिए शायद value for money जरूर बने, तो आशा करता हूँ आप इस वीडियो को अन तक जरूर देखोगे, अगर आप हमा इंडस्ट्री इस लिमिटेड जिन हुने अनौंसमेंट कर दी है डिविदेंट की 1.25 रुपीज पर शेर के हिसाब से, एकस्टेट 5th September की हां पर सेट कर दी गई है, जिसका मतलब ये निकल के आता है कि लास्टेट तो बाइट इस टॉक इस 4th September, record date is not disclosed by the company yet, stock price is 475 रुपी के हिसाब से, एकस्टेट 5th September की हां पर फिक्स कर दी गई है, लास्टेट तो बाइट तो बाइट इस 4th September, record date is not disclosed by the company yet, stock price is 264 रुपीज पर शेर, जिन हुने भी अनौंसमेंट कर दी है, दिविदेंट की 0.30 पर शेर के हिसाब से, 5th September is the X-State, लास्टेट तो बाइट तो बाइट अनौंसमेंट कर दी है, लास्टेट तो भी झौंसमेंट कर दी है, भोची करनाफ से, ने भी अनौंसमेंट कर दी है और शेर के हिसाब से, 5th September is the X-State, लास्टा तो बाइट तो बाइट इस 4th September, record date यहां पर 5th September का रखा गया है, क्टोच पृष सेर के की रखी गई है लाज देट वाइट इस टोग इस 4th September record date is not disclosed by the company yet and the stock price is 139 rupees per share the next company is Silver Touch Technologies Limited जिन हुने भी अनौंसमेंट कर दी है dividend की 0.50 rupees per share के हिसाब से xstate 5th September का रखा गया है लाज देट वाइट इस 4th September and the record date is not disclosed by the company जिन हुने भी अनौंसमेंट कर दी है dividend की 0.50 rupees per share के हिसाब से xstate 5th September की रखी गई है लाज देट वाइट इस 4th September and the record date is not disclosed by the company yet stock price is 433 rupees per share the next company is Gulf Oil Lubricants India Limited जिन हुने भी अनौंसमेंट कर दी है dividend की 20 rupees per share के हिसाब से xstate 5th September की यहाँ पर fix कर दी गई है last day to buy the stock is 4th September recorded भी 5th September का ही रखा गया है जिसका मतलब यह भी निकल के आता है कि अगर आप इस company को बेचना चाहते हो और आपको यह dividend फिर भी चाहिए तो 5th September के दिन आप इस stock को बेच सकते हो आपके DMAT account से आपको dividend फिर भी मिलेगा stock price is 1,402 rupees per share if we compare this price with the amount of dividend I would say it's a decent dividend चलिये अब बात कर लेते है stock split की the name of the company is Sapphire Foods India Limited जिन हुने अनॉंसमेंट कर दी है stock split की 5 is to 1 के ratio में मतलब अगर आपके पास यह company का एक share है आपके DMAT account में या अगर आप इस company का एक share खरीदते हो at least one day before the X date then this company will give you 4 more shares free of cost without anything paying to this company fully paid up equity share in total आपके DMAT account में 5 shares हो जाएंगे after the execution of this stock split stock split के बारे में कुछ चीजे ध्यान में रखनी होती है एक ता होता है X date X date जो कि यहां पर 5th September है 5th September के दिन यह company का जो stock price होगा वो split होगा in the same ratio जिसमें आपको stock split मिल रहा है ratio 5 is to 1 के ratio में same goes with the capital and face value face value भी split होगी capital भी split होगी and price will also split यह चीजे आप ध्यान में रखे और X date के दिन ही price split होगी लेकिन जो extra number of shares आपके demand account में आने है वो after the execution of this stock split होगा last day to buy this stock is 4th September 4th September तक अगर आप इस company में निवेश करते हो तभी आपको यह split में हिस्सेदारी मिलेगी otherwise भूल जाओ record date 5th September की रखी गई है मतलब 5th September के दिन आप इस company को बेच भी सकते हो आपको फिर भी extra number of shares आपके demand account में फिर भी आएंगे बात अगर करें current stock price then this company is trading at 1624 rupees per share in today's stock market current face value 10 rupees का है जो कि आप गटके होने वाला है 2 rupees after the execution of this stock split and if we talk about market lot तो यहाँ पर एक share आप खरीच सकते हो 2, 3, 4, 5 कोई denomination में यहाँ पर जरूरत नहीं है कोई restriction नहीं है small investors can invest as well because आप एक share भी ले सकते हो thank you so much for watching this video अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो आप हमारे वीडियो को like कर सकते हो share कर सकते हो comment भी कर सकते हो please subscribe to our youtube channel for such wonderful and exciting content and press the bell icon notification ता कि आपको मिलती रहे ऐसे ही वीडियो की सबसे पहले सबसे फास्ट नोटिफिकेशन ता कि आप भी फाइदा उठा सको सबसे पहले सबसे फास्ट thank you so much for watching this video once again remember guys one stop at a time